तेरे जैसा यार कहाँ, कहाँ ऐसा याराना।
यह गाना तेरे जैसा यार कहां दोस्ती पर सबसे अच्छे गानों में से एक है, जिसे हर साल विभिन्न सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर फ्रेंडशिप डे पर कई गायकों द्वारा गाया जाता है। यह गाना 1981 की म्यूजिकल हिट फिल्म याराना का है, जिसमें सात खूबसूरत और सदाबहार गाने थे, जिनमें से एक खास गाना महान kishore kumar ने गाया था। इसी गाने की शूटिंग के दौरान amitabh bachchan को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा और rajesh roshan जी से दोबारा गाना रिकॉर्ड करने का अनुरोध किया, जिस पर rajesh roshan जी ने सख्ती से amitabh bachchan को मना कर दिया, जिसके लिए amitabh bachchan ने फिल्म की शूटिंग कुछ समय के लिए रोक दी थी। प्यारे दोस्तों, janta talkies में आपका स्वागत है। फिल्म याराना में amitabh bachchan, नीतू सिंह, अमजद खान, तनुजा और कादिर खान मुख्य भूमिका में थे। फिल्म का निर्देशन राकेश कुमार ने किया था और फिल्म के संगीत निर्देशक थे rajesh roshan। गाने के बोल बेहद प्रतिभाशाली अनजान साहब ने लिखे थे। फिल्म में कुल सात गाने थे। रफी साहब और सुषमा श्रेष्ठ ने फिल्म में एक एक गाने और किशोर दा ने पांच गानों को प्लेबैक दिया था। इस फिल्म के गानों की खासियत ये थी कि ये सभी सोलो सॉन्ग्स थे और याराना फिल्म में कोई भी डुएट गाना नहीं था। निर्देशक राकेश कुमार के साथ चर्चा के बाद amitabh bachchan ने फिल्म के तीन गानों की शूटिंग के लिए कोलकाता में नेताजी इंडोर स्टेडियम का नाम सजेस्ट किया। chookar mere mann ko, तेरे जैसा यार कहां और सारा जमाना हसीनों का दीवाना, जिस पर निर्देशक राकेश कुमार सहमत हो गए और पूरी यूनिट कोलकाता आ गई, जिसे उस समय कलकत्ता के नाम से जाना जाता था। शूटिंग के लिए लगभग चार दर्शकों की व्यवस्था करना फिल्म यूनिट के लिए एक कठिन और जोखिम भरा काम था। फिल्म की शूटिंग शुरू हुई और सब कुछ बिल्कुल सही चल रहा था। समस्या तब पैदा हुई जब amitabh bachchan chookar mere mann ko गाने की शूटिंग के लिए गए। गाने की शुरुआती रिकॉर्डिंग के समय स्टूडियो में किशोर दा के साथ amitabh bachchan भी मौजूद थे, लेकिन फाइनल रिकॉर्डिंग के दौरान किशोर दा ने rajesh roshan को एक विशेष सॉफ्ट टच में गाने की गति बढ़ाने का सुझाव दिया, जो kishore kumar की अनोखी खासियत थी। ऐसा इसीलिए था दोस्तों, किशोर दा को लगा कि फिल्म के अन्य गाने कमोबेश फास्ट ट्रैक नंबर थे और अचानक एक धीमी लयबद्ध धुन गाने की छाप को प्रभावित कर सकता था। राजेश जी थोड़ा आश्चर्यचकित थे कि किशोर दा सॉफ्ट टच में गाने की लय को तेज कैसे बना सकते हैं, लेकिन जब किशोर दा ने रिकॉर्डिंग पूरी की तो इस गाने में किशोर दा की जबरदस्त वॉइस इम्प्रोवाइजेशन से हर कोई बहुत खुश हुआ। लेकिन दुर्भाग्य से उस समय amitabh bachchan मौजूद नहीं थे और किसी ने amitabh जी से इस बारे में चर्चा भी नहीं की। बहरहाल, जब chookar mere mann ko गाने की शूटिंग शुरू हुई तो amitabh bachchan गाने में तेज लय देखकर थोड़ा परेशान हो गए।
गाने की शूटिंग के दौरान अमिताभ जी को किशोर दा की गति के साथ लिपसिंग करने में काफी कठिनाई हो रही थी और फिर अचानक अमिताभ जी ने शूटिंग रोक दी। उन्होंने राजेश रोशन से बात की और उनसे गाने में अचानक गति बढ़ने का कारण पूछा। राजेश रोशन ने पूरी घटना बताई कि फाइनल रिकॉर्डिंग के दौरान क्या हुआ था। अमिताभ जी ने एक पल सोचा और राजेश जी से इस गाने को फिर से धीमी धुन में रिकॉर्ड करने को कहा। हालांकि राजेश रोशन जी amitabh bachchan से काफी जूनियर थे, लेकिन उस समय उन्होंने अमिताभ जी को बताया कि जब अंतिम रिकॉर्डिंग चल रही थी, इस लय का सुझाव खुद किशोर दा ने दिया था। हम किशोर दा को मना नहीं कर सकते थे। इसके अलावा जब भी किशोर दा किसी गाने में कुछ एडवाइस देते हैं, वो हमेशा गीत और फिल्म के पक्ष में ही काम किया है, कहा राजेश रोशन जी ने। amitabh bachchan को थोड़ा गुस्सा तो आया, लेकिन उनके पास कोई चारा भी नहीं था। शूटिंग दोबारा शुरू हुई, लेकिन हर बार जब अंतरा वाला पार्ट शूट हो रहा था तो amitabh bachchan ठीक से लिपसिंक नहीं कर पा रहे थे। शूटिंग के दौरान ऐसा कई बार हुआ और तभी amitabh bachchan ने एक अप्रत्याशित फैसला लिया। उन्होंने राजेश रोशन और रमेश कुमार से कहा कि वह केवल मुखड़ा भाग के लिए लिपसिंक करेंगे और अंतरा भाग बैकग्राउंड में बजाया जाएगा। जी हां दोस्तों, फिल्म के निर्देशक को amitabh bachchan की बात माननी पड़ी, क्योंकि वह गाने में सही लिपसिंग करने में लगातार असफल हो रहे थे। अगर आप कभी भी गाना देखेंगे तो पाएंगे कि शुरुआत में amitabh bachchan गाना गाते तो हैं, लेकिन अचानक गाना बैकग्राउंड में बजने लगता है।
मेरे मन को किया तूने क्या इशारा,
हालांकि गाने की लोकेशन और सिचुएशन वही रहती है।
जीवन भर तेरे लिए मैं गाऊं, तेरे लिए मेरे गीतों में तुझे ढूंढे जग सारा।
फिल्म याराना अपनी रिलीज के बाद 1981 की सबसे बड़ी हिट फिल्मों में से एक बन गई और किशोर दा को chookar mere mann ko गाने के लिए सर्वश्रेष्ठ प्लेबैक सिंगर के लिए नॉमिनेट किया गया था, लेकिन वह अपने बेटे अमित कुमार से हार गए, जिन्होंने याद आ रही है गाने के लिए फिल्मफेयर अवार्ड जीता था। किशोर दा amitabh bachchan का कॉम्बिनेशन एक जादुई संयोजन रहा। हालांकि amitabh bachchan कभी-कभी यह भूल जाते थे कि kishore kumar की सुनहरी आवाज ने उनके करियर में कितनी मदद की थी। किशोर दा ने अमिताभ जी के लिए लगभग 50 फिल्मों में लगभग 130 गाने गाए थे और उनमें से अधिकांश हिट और सुपरहिट थे।
मेरे गीतों में तुझे ढूंढे जग सारा।
आज के वीडियो को समाप्त करते हुए आज के एपिसोड के बारे में अपनी राय और अपना पसंदीदा किशोर अमिताभ संयोजन गीत अवश्य कमेंट करें। वीडियो को लाइक, शेयर करें और Janta Talkies को जरूर सब्सक्राइब करें। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
कर मेरे मन को किया तूने क्या इशारा।